नमस्कार, मैं Dr shradha vasisht आपका Sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। DDMA ने दिल्ली एपिडेमिक डिजीजेज रेगुलेशन के संबंध में जारी कर दिया है एक नोटिफिकेशन, जिसके अनुसार DDMA की जो मीटिंग हुई थी इकतीस मार्च को, जिसमें यह इस बात पर चर्चा की गई थी कि पॉजिटिविटी रेट अब दिल्ली का कितना गिर चुका है और ऐसे में ज़्यादातर जनता भी वैक्सीनेटेड है, इसीलिए इस बात का फैसला लिया गया कि अब उन लोगों पर जुर्माना यानी कि फ़ाइन नहीं लगाया जाएगा जो सार्वजनिक जगहों पर बिना मास्क के पाए जाएंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली में मास्क ना लगाने पर फ़ाइन था, जुर्माना था, बहुत से लोगों ने फ़ाइन दिया है, लेकिन अब मास्क ना पहनने पर जुर्माना नहीं लगेगा, फ़ाइन नहीं लगेगा। हालांकि DDMA ने यह डिसाइड करा है, इस बात का फैसला लिया है कि एडवाइजरी ज़रूर जारी कर दिया है कि एडवाइजरी जारी कर दी है कि आप पहनिए मास्क, पब्लिक प्लेसेस में आइए तो मास्क पहन के आइए, लेकिन मास्क ना पहनने पर पिछले पहले की तरह अब किसी भी प्रकार का जुर्माना यानी कि फ़ाइन आपको नहीं देना है। साथ ही मैं आप सभी को इस विषय पर देना चाहूँगी अपनी अपनी राय। अभी भी कहीं ना कहीं कोरोना का खतरा टला नहीं है। विश्व के बहुत से ऐसे देश हैं जहां अभी भी लॉकडाउन है। हम सभी जानते हैं पूरा विश्व एक दूसरे से, पूरा विश्व के सभी देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, फ्लाइट से लोग आते जाते रहते हैं। तो ऐसे में यह मत मानिए कि कोरोना ख़त्म हो गया है। हालांकि जो हमने अच्छे तरीके से कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो किया था, वैक्सीनेशन की ड्राइव हमारी सरकार के द्वारा इतनी बढ़िया तरीके से चलाई गई, उसकी वजह से यह खतरा फ़िलहाल के लिए टला हुआ है, लेकिन ख़त्म नहीं हुआ है। आप सभी से मैं हाथ जोड़कर विनती करना चाहूँगी कि आप मास्क का प्रयोग करें, सार्वजनिक स्थानों पर जब भी जाएं, सैनिटाइज़र अपने साथ रखें, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें, ताकि ताकि हम कोरोना की इस महामारी से बचे भी रहे और इससे जीते भी। उम्मीद करती हूँ जानकारी से आपको लाभ होगा। मुझे Dr shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।